हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? एक बार पुनः स्वागत है आप सभी का हमारे अपने YouTube channel A to Z biology classes पर। देखिए, आज की इस वीडियो में यहाँ पे हम देखेंगे Class-12th Biology NCERT. यहाँ पे ऐसे पांच इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण Differrence देखेंगे जो कि अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। यानी आज की इस वीडियो में हम पांच महत्वपूर्ण अन्तर देखेंगे जो कि अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलिए सीधे वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे जो पहला अन्तर तैयार करना है वो है समयुग्मजी व विषम युग्मजी के मध्य, यानी होमोजाइगस और हेटेरोजाइगस के मध्य पहला Differrence हम तैयार करेंगे। तो देखिए, समयुग्मजी व विषम युग्मजी भी देखेंगे। सबसे पहले यदि हम बात करते हैं समयुग्मजी यानी कि होमोजाइगस की। देखिए, होमोजाइगस का मतलब होता है कि समान। यदि युग्मक का मतलब है कि आपस में गैमीट या किसी प्रकार से कोई, मान लीजिए हमारे पास एक लक्षण है, उस एक लक्षण के लिए हम यदि दो जीन या कारक या एलील ले रहे हैं तो उस कारक या एलील में यदि युग्मक आपस में कैसे हैं, समान प्रकार के हैं, तो उसे हम समयुग्मजी कहते हैं। अर्थात नॉर्मल भाषा में आप कहें तो कोई एक लक्षण के लिए यदि हम जो दो कारक या एलील ले रहे हैं वो दोनों कारक या एलील यदि आपस में समान हैं तो वो समयुग्मजी कहलाते हैं। जैसे कैपिटल टी कैपिटल टी समान है, या इसके अलावा स्मॉल टी स्मॉल टी देखें तो यदि आपस में समान प्रकार के हम एलील ले रहे हैं किसी लक्षण के लिए तो इसे हम समयुग्मजी कहेंगे। वहीं विषम युग्मजी का मतलब क्या होता है कि यदि हम किसी लक्षण के लिए जो दोनों कारक या एलील लेंगे वो आपस में यदि असमान प्रकार के हैं तो उसे हम विषम युग्मजी कहते हैं, जैसे कैपिटल टी और स्मॉल टी। तो मुख्य रूप से आप देखेंगे कि जैसे ही एफ वन पीढ़ी प्राप्त होते हैं उसमें आपको विषम युग्मजी प्रकार के ही प्राप्त होते हैं। तो विषम युग्मजी मतलब आपको याद रखना है कि एक तो कैपिटल रहेगा एक स्मॉल, या आप ऐसा भी कह सकते हैं कि युग्मक जो है या कारक या एलील जो है वो आपस में असमान प्रकार के रहते हैं। दूसरा देखिए Differrence इनमें क्या है कि जनन जो है, जनन के समय एक ही प्रकार के युग्मक बनते हैं। समयुग्मजी में आप पाएंगे कि जब जनन होता है तो रिप्रोडक्शन के टाइम में इनमें समान प्रकार के ही युग्मक बनते हैं, अर्थात एक ही प्रकार के युग्मक बनते हैं। वहीं यदि हम विषम युग्मजी की बात करते हैं तो इसमें अलग-अलग प्रकार के युग्मक का निर्माण होता है। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन क्या है कि जो हमारा समयुग्मजी होता है, इन समयुग्मजी पौधों में जब हम आपस में यदि स्वपरागण कराते हैं या कि हम आपस में इनमें अंतः प्रजनन कराते हैं तो इनमें जो संतति उत्पन्न होती है वो प्रायः जनकों के समलक्षणी या समजीनी प्रकार की होती है। अर्थात आप यहां पे पाएंगे कि जब हम आपस में ही पौधों को क्या कराते हैं, स्वपरागण कराते हैं, तो जो संतति प्राप्त होती है वो अपने जनकों के समान ही जीनों में समान होती है या कि लक्षणों में भी क्या होती है, समान होती है। तो इस प्रकार से आपको याद रखना है कि जो समयुग्मजी होते हैं, समयुग्मजी पौधों को यदि हम आपस में स्वपरागण कराते हैं तो उनमें जो संतति प्राप्त होती है वो अपने जनकों के समान ही होती है।
यदि हम विषम युग्मजी की बात करते हैं तो इनमें जब हम आपस में स्वपरागण कराते हैं तो इनमें जो संतति उत्पन्न होती है, संतति में प्रभावी व अप्रभावी दोनों प्रकार के विपर्यायी मतलब विपरीत लक्षण जो है संततियों में व्यक्त होते हैं। अर्थात संतति जो उत्पन्न होगी उसमें कुछ तो प्रभावी लक्षण भी होंगे और कुछ अप्रभावी लक्षण भी उत्पन्न होते हैं। दूसरा Differrence आपको तैयार करना है खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में अंतर। तो देखिए दूसरा Differrence किसमें है, खाद्य श्रृंखला और खाद्य जाल में अंतर है। तो खाद्य श्रृंखला की यदि हम बात करते हैं, जिसको कि हम फूड चैन भी इंग्लिश में कहते हैं, वहीं खाद्य जाल को हम फूड वेब भी कहते हैं। तो खाद्य श्रृंखला की यदि हम बात करते हैं तो मान लीजिए कोई भी इकोसिस्टम है, अर्थात कोई भी पारिस्थितिक तंत्र है, तो किसी भी इकोसिस्टम में जो खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण होता है, उन खाद्य पदार्थों के स्थानांतरण का एक क्रमबद्ध प्रवाह पथ होता है, अर्थात एक रास्ता होता है। अर्थात उसी क्रमबद्ध प्रवाह पथ को ही हम क्या कहते हैं, खाद्य श्रृंखला कहते हैं। तो आपको याद रखना है कि खाद्य श्रृंखला क्या होती है, किसी भी इकोसिस्टम या किसी भी परितंत्र या किसी भी पारिस्थितिक तंत्र के अंदर खाद्य पदार्थों के स्थानांतरण का जो क्रमबद्ध प्रवाह पथ होता है, जो मार्ग होता है, उसे ही हम खाद्य श्रृंखला कहते हैं। खाद्य जाल की यदि हम बात करते हैं तो आपस में यह कई प्रकार के खाद्य श्रृंखलाओं से मिलकर के बनी बनी हुई एक संरचना होती है। अर्थात आप ये भी कह सकते हैं कि विभिन्न प्रकार की किसी भी इकोसिस्टम के अंदर मिलने वाली खाद्य श्रृंखलाओं के परस्पर संयुक्त होने से जो बनी संरचना होती है वो खाद्य जाल कहलाती है। इसको आप इस प्रकार भी कह सकते हैं कि किसी भी परितंत्र अर्थात किसी भी इकोसिस्टम में जो खाद्य श्रृंखला होती है उनके संयुक्त पथों को ही हम खाद्य जाल कहते हैं। यानी कई सारी खाद्य श्रृंखलाएं मिलकर के खाद्य जाल का निर्माण करती है। दूसरा Differrence क्या है कि इसमें ऊर्जा का प्रवाह पथ एक सरल रेखा में होता है, यानी एक सीधी रेखा में आपको याद रखना है कि ऊर्जा का प्रवाह होता है। खाद्य जाल में आप पाएंगे कि इसमें जो ऊर्जा का प्रवाह पथ होता है वो अनियमित होता है, यानी इरेगुलर होता है। तो खाद्य जाल में यानी कि फूड वेब में आप देखेंगे कि जो एनर्जी का फ्लो होता है वो अनियमित रूप से इरेगुलर प्रकार का होता है। तीसरा Differrence क्या है, देखिए कि जो प्रवाह पथ होता है वो सदैव एक दिशीय होता है। किसी भी खाद्य श्रृंखला में जो एनर्जी का या भोज्य पदार्थों का प्रवाह पथ होता है वो सदैव एक ही दिशा में होता है। वहीं आप पाएंगे खाद्य जाल में यदि हम देखें तो इनमें जो प्रवाह पथ होता है वो बेसिकली कई दिशाओं में होता है। तो इस प्रकार से आपने खाद्य श्रृंखला व खाद्य जाल में अंतर देखा। इसके बाद देखिए जो तीसरा मोस्ट इंपोर्टेंट Differrence आपको तैयार करना है वो है खाद्य एवं जैव उर्वरक में अंतर। तो तीसरा जो Differrence है वो है खाद्य एवं जैव उर्वरक में अंतर। देखिए खाद्य को हम मैनर कहते हैं इंग्लिश के अंदर, वहीं जैव उर्वरक को हम बायो फर्टिलाइजर भी कहते हैं। देखिए खाद्य की यदि हम बात करते हैं तो इसमें बेसिकली कार्बनिक पदार्थों की मात्रा अधिक होती है, यानी आप पाएंगे कि कार्बनिक मटेरियल्स इनमें ज्यादा होता है। और जो जैव उर्वरक होते हैं बेसिकली ये बेसिकली जैव उर्वरक यानी कि जो बायो फर्टिलाइजर होते हैं, इनमें फास्फोरस, नाइट्रोजन व पोटेशियम की मात्रा अधिक होती है। अर्थात हम ये भी कह सकते हैं कि ये जैव उर्वरक जो होते हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम प्रदान करते हैं किसी भी मृदा को। इसके बाद देखिए दूसरा Differrence क्या है इनमें कि जो खाद्य है यह बेसिकली जंतुओं के अपशिष्ट तथा पौधे के मृत भागों के अपघटन से तैयार किया जाता है। देखिए खाद्य नॉर्मली भी आप ग्रामीण क्षेत्रों में देखेंगे कि जैसे किसी कोई भी जंतु है उनके मल मूत्र से आप बेसिकली जो गाय का गोबर है या आप किसी का भी गोबर ले सकते हैं, तो इन खाद्य गोबर से आप देखेंगे कि, और इसके अलावा यदि जंतुओं के अलावा यदि हम देखें तो जो पौधों के मृत भाग होते हैं, जैसे पत्तियां मान लीजिए झड़ गई और झड़ने के बाद फिर वह पत्तियां जब सड़ गल जाती है तो वो भी खाद्य बन जाती है। तो खाद्य को हम जंतुओं के अपशिष्ट जैसे कि गोबर व मूत्र से तैयार कर सकते हैं या इसके अलावा पौधे के मृत भागों से तैयार कर सकते हैं। जैव उर्वरक की यदि हम बात करते हैं तो इसे बेसिकली व्यावसायिक रूप से रासायनिक पदार्थों से बनाया जाता है, इन्हें हम केमिकल मटेरियल्स की सहायता से बनाते हैं। अगला देखिए Differrence क्या है कि ये मृदा की उर्वरता को प्रभावित नहीं करते हैं बल्कि मृदा की उर्वरा शक्ति को बढ़ाते हैं। खाद्य में आप पाएंगे कि ये किसी भी प्रकार से मृदा को प्रभावित नहीं करते हैं बल्कि ये मृदा की उर्वरता को बढ़ाते हैं। वहीं यदि हम बात करते हैं जैव उर्वरक से, तो यदि जैव उर्वरक का आप लगातार उपयोग करते हैं और ज्यादा मात्रा में यदि आप उपयोग करते हैं तो इससे मृदा की उर्वरता में कमी भी आने लगती है। तो तीसरा Differrence आपको खाद्य एवं जैव उर्वरक में तैयार करना है। इसके बाद देखिए जो अगला आपको Differrence तैयार करना है वो समजात अंग व समवृत्ति अंगों के मध्य है, यानी होमोलाइगस और एनालोगस ऑर्गन्स के मध्य आपको Differrence तैयार करना है। तो समजात अंगों की यदि हम बात करते हैं तो आपको नॉर्मली तौर से समझना है कि किसी भी जीवधारियों के अंदर पाए जाने वाले ऐसे अंग जो कि उत्पत्ति एवं रचना में समानता प्रदर्शित करते हैं किंतु कार्यों में भिन्नता प्रदर्शित करते हैं, उन्हें ही हम समजात अंग कहते हैं, यानी कि होमोलोगस ऑर्गन्स कहते हैं। तो आप पाएंगे कि समजात अंग या होमोलोगस ऑर्गन्स क्या होते हैं कि जीवधारियों में पाए जाने वाले ऐसे अंग जो कि उत्पत्ति व रचना में समानता दर्शाते हैं लेकिन कार्य इनके क्या होते हैं, अलग-अलग होते हैं, कार्यों में ये भिन्नता दर्शाते हैं, उन्हें ही हम समजात अंग कहते हैं। अब यदि हम समवृत्ति अंगों की बात करते हैं तो इसका सेम अपोजिट आपको लिखना है। अपोजिट का मतलब है यहाँ पे कि किसी भी जीवधारियों के अंदर पाए जाने वाले ऐसे अंग जो कि कार्यों में समानता प्रदर्शित करते हैं और उत्पत्ति व रचना में भिन्नता प्रदर्शित करते हैं, उन्हें हम समवृत्ति अंग कहते हैं। तो देखिए समजात अंग जो है रचना व उत्पत्ति में समान होते हैं, लेकिन समवृत्ति अंग जो है कार्यों में समान होते हैं, दोनों में उल्टा अंतर है। तो समजात अंगों में उत्पत्ति व रचना में ये समान होते हैं, वहीं समवृत्ति अंग उत्पत्ति व रचना में भिन्नता दर्शाते हैं। इसके बाद दूसरा Differrence आपको तैयार करना है कि जो समजात अंग होते हैं, ये बेसिकली संरचनाएं जो होती हैं इनकी, इस बात को प्रमाणित करती हैं कि इनको धारित करने वाले जीव विकास की दृष्टि से जुड़े हुए हैं। जो समजात अंग होते हैं ये इस बात पर डिपेंड करते हैं कि ये विकासात्मक रूप से अर्थात इवोल्यूशन से जुड़े हुए हैं। अर्थात आप ये कह सकते हैं कि इनका क्रमिक विकास हुआ है क्रमशः धीरे धीरे जैव विकास में। इसके बाद यदि समवृत्ति अंगों की हम बात करते हैं तो ये बेसिकली समवृत्ति अंग इस बात को प्रमाणित करते हैं कि इनकी जो धारित करने की क्षमता वाले जीव होते हैं इनमें जैव विकास की दृष्टि से ये अलग अलग होते हैं। अर्थात ये अंग इस बात को प्रमाणित करते हैं कि ये जैव विकास में, जैव विकास की दृष्टि से ये अलग अलग होते हैं। तीसरा Differrence आपको तैयार करना है कि ये अंग बाहर से देखने में अलग अलग प्रकार के दिखाई देते हैं। समजात अंगों में आप जब इनको बाहर से देखेंगे तो देखने में ये आपको अलग अलग प्रकार से दिखाई देते हैं। वहीं यदि बात करें समवृत्ति अंगों की तो ये बाहर से समानता प्रदर्शित करते हैं। बाहर से देखने पर आपको ये एक समान प्रकार के दिखाई देते हैं। चौथा Differrence आपको इनमें तैयार करना है कि ये आंतरिक संरचना में समानता दर्शाते हैं। सेम तीसरे नंबर का अपोजिट है। तीसरा नंबर क्या कहता है कि समजात अंग जो है बाहर से तो देखने पर अलग अलग प्रकार के दिखाई देते हैं, लेकिन आंतरिक संरचना में ये क्या करते हैं, समानता दर्शाते हैं। सेम उसी प्रकार आप पाएंगे कि समवृत्ति अंगों में, समवृत्ति अंगों में इसका उल्टा है, ये बाहर से समानता प्रदर्शित करते हैं लेकिन आंतरिक संरचना में ये क्या होते हैं, पूर्णतः भिन्न भिन्न होते हैं। इनके एग्जाम्पल भी आप तैयार कर सकते हैं। जैसे समजात अंगों के एग्जाम्पल कई सारे दिए गए हैं यहाँ पे। पहला है मेढक के अग्रपाद, दूसरा है चमगादड़ के पंख और इसके अलावा घोड़े के अग्रपाद। ये सभी के सभी समजात अंगों के एग्जाम्पल हैं। इसके अलावा यदि हम समवृत्ति अंगों के एग्जाम्पल देखते हैं तो तितली, चमगादड़ तथा पक्षी के जो पंख हैं, पक्षी के जो हाथ हैं सॉरी, ये सभी के सभी क्या हैं, समवृत्ति अंगों के एग्जाम्पल हैं। तो चौथा अंतर जो है आपका वो है समजात अंग व समवृत्ति अंगों के मध्य अंतर। तो इस अंतर को भी आपको तैयार करना है। इसके बाद देखिए अगला और आखिरी अंतर आपको तैयार करना है डीएनए एवं आरएनए के मध्य अंतर। तो सबसे पहले डीएनए की यदि हम बात करें तो इसका पूरा नाम होता है डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड। वहीं आरएनए जो होता है यानी कि राइबोज न्यूक्लिक एसिड। पहला Differrence तो आपको ये याद रखना है कि शर्करा कौन कौन सी पाई जाती है। तो डीएनए में आपको याद रखना है कि कौन सी शर्करा पाई जाती है, तो डीएनए में डीऑक्सीराइबोज शर्करा पाई जाती है। वहीं आरएनए में यदि हम बात करें तो पहला Differrence आपको लिखना है कि इसमें राइबोज प्रकार की शर्करा पाई जाती है। इसके बाद दूसरा जो Differrence है वो आपको बताना है कि जो डीएनए है इसमें चार प्रकार के नाइट्रोजनी क्षारक पाए जाते हैं। बेसिकली प्यूरिन व पिरिमिडिन दो दो प्रकार के होते हैं। तो इनमें आपको याद रखना है कि जो नाइट्रोजनी क्षारक हैं वो चार प्रकार के होते हैं, एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थायमीन। तो डीएनए में आपको याद रखना है चार प्रकार के नाइट्रोजनी बेस होते हैं, एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और थायमीन। वहीं आरएनए में जब आप जाएंगे तो आरएनए में भी चार प्रकार के चार प्रकार के नाइट्रोजनी क्षारक पाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे केवल एक चेंज हो जाता है। देखिए तीन तो सेम रहते हैं, एडिनिन, ग्वानिन और साइटोसिन तो समान रहते हैं, लेकिन यहाँ पे आरएनए में आप पाएंगे कि यूरेसिल की यूरेसिल आ जाता है। जो थायमीन होता है, थायमीन की जगह यहाँ पे क्या आ जाता है, यूरेसिल आ जाता है। तो आरएनए में भी चार प्रकार के नाइट्रोजनी क्षारक पाए जाते हैं, एडिनिन, ग्वानिन, साइटोसिन और यूरोसिल। ये भी आपको याद रखना है। तीसरा Differrence आपको याद रखना है कि जो डीएनए होता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड होता है, यह बेसिकली न्यूक्लियस के अंदर प्रेजेंट होता है तथा कोशिकाओं में भी पाया जाता है। इसके अलावा यदि हम बात करते हैं आरएनए की, तो यह मुख्य रूप से कोशिका द्रव्य यानी कि साइटोप्लाज्म में पाया जाता है। इसके अलावा अल्प मात्रा में कभी-कभी केंद्रक के अंदर भी पाया जाता है। चौथा और आखिरी Differrence इनमें क्या तैयार करना है कि डीएनए में आपको याद रखना है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड की दो श्रृंखलाएं परस्पर एक दूसरे पर कुंडलित होती है। इसमें न्यूक्लियोटाइड जोड़े के क्रम में होते हैं और आरएनए में आप देखेंगे कि जो न्यूक्लियोटाइड होते हैं वो एक ही श्रृंखला होती है। डीएनए में आपको याद रखना है कि डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड की दो श्रृंखलाएं होती है और आपस में दोनों श्रृंखलाएं एक दूसरे पर कुंडलित होकर के द्विकुंडलित संरचना का निर्माण करती है। वहीं आरएनए में आपको देखने को मिलेगा कि राइबोन्यूक्लियोटाइड की केवल एक ही श्रृंखला का आरएनए बना होता है। तो यहाँ पे देखिए पांच ऐसे महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट Differrence है जिनको कि आपको तैयार करना है। ये आपके पॉइंट ऑफ व्यू से एग्जाम के काफी इंपॉर्टेंट है। देखिए इसके अलावा भी हम इसका पार्ट टू लेकर के आएंगे, उसमें भी हम पांच ऐसे इंपॉर्टेंट Differrence देखेंगे जो कि आपके पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट जरूर कीजिए, साथ ही साथ अपने दोस्तों के बीच ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। चैनल पे यदि नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।